नमस्कार दोस्तों, आपने हत्था जोड़ी का नाम तो ज़रूर सुना होगा और हत्था जोड़ी के विषय में YouTube पर आपने अनेकों वीडियो भी देखे होंगे। दोस्तों, हत्था जोड़ी को एक बहुत ही अलौकिक, दुर्लभ और चमत्कारिक वस्तु माना जाता है, परंतु आज तक किसी ने भी हत्था जोड़ी के विषय में किसी भी प्रकार का सही और प्रमाणिक जानकारी नहीं दिया है। यदि आप गूगल पर हत्था जोड़ी लिखकर सर्च करेंगे तो इस तरह के अनेकों वीडियो आपको देखने को मिल जाएंगे, जिसमें से अनेक लोगों ने बिरूपा नाम के इस पौधे को हत्था जोड़ी का पौधा बताया है, जो कि बिल्कुल गलत है। इस पौधे की जड़ में हत्था जोड़ी जैसा कोई भी चीज़ नहीं पाया जाता है। आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि इस पौधे को जो लोग हत्था जोड़ी कहते हैं उन्हें न तो आयुर्वेद की जानकारी है न ही हत्था जोड़ी की। तो दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा कि हत्था जोड़ी क्या है और इसका पौधा कैसा होता है। साथ ही साथ आपको यह भी बताऊंगा कि असली और नकली हत्था जोड़ी को कैसे पहचाना जा सकता है। तो आइए सबसे पहले मैं आपको बता दूं, जिस पौधे को लोग हत्था जोड़ी का पौधा कहते हैं उसका असली नाम है बिछुआ। इसका फल बिच्छू के आकार का होता है, इसलिए इसे बिच्छू कांटा भी कहा जाता है। इस पौधे को हिंदी में बिछुआ, बाघ नखा, उलट कांटा, कौवा कौड़ी इत्यादि नामों से जाना जाता है और इसका बॉटनिकल नाम है मार्टिनिया डिएंड्रा। दोस्तों, किसी भी आयुर्वेदिक ग्रंथ में या इंटरनेट पर इस बात का प्रमाण नहीं मिलता कि इस पौधे के जड़ में हत्था जोड़ी या हत्था जोड़ी के समान कोई अन्य चमत्कारिक वस्तु पाया जाता है। यदि आपको यकीन नहीं तो आप गूगल पर मार्टिनिया डी एंड्रा लिखकर सर्च कर लीजिए। अब आपको इंटरनेट पर इसके बारे में पूरी जानकारी मिल जाएगी, परंतु कहीं पर भी यह लिखा हुआ नहीं मिलेगा कि इस पौधे की जड़ में हत्था जोड़ी या हत्था जोड़ी के समान कोई अन्य वस्तु पाया जाता है। तो दोस्तों, आपको समझ में आ गया होगा कि यह पौधा हत्था जोड़ी का पौधा नहीं है और इसे हत्था जोड़ी मानना बिल्कुल गलत है। तो आइए अब मैं आपको बताता हूँ कि हत्था जोड़ी का पौधा कैसा होता है और इसकी पहचान कैसे की जा सकती है। दोस्तों, आयुर्वेद के प्राचीन ग्रंथों में लगभग सात हजार प्रकार के पौधों का उल्लेख मिलता है, परंतु हत्था जोड़ी नाम के पौधे का जिक्र कहीं भी नहीं मिलता, क्योंकि हत्था जोड़ी किसी पौधे की जड़ नहीं बल्कि गोह नामक सरीसृप जीव का पेनिस अर्थात लिंग होता है।
गोह के लिंग की आंतरिक बनावट प्राकृतिक रूप से हाथ के दो पंजों के आकार के होते हैं। इसके इसी रहस्यमयी बनावट के कारण प्राचीन काल से इसे हत्था जोड़ी का नाम दिया गया तथा इसे तंत्र की चमत्कारिक वस्तु बताकर इसका प्रचार तथा व्यापार किया जाने लगा। परंतु जब इसकी मांग ज़्यादा बढ़ने लगी तो प्लास्टिक की नकली हत्था जोड़ी बाज़ारों में बेची जाने लगी और आजकल बाज़ारों में अक्सर यही नकली हत्था जोड़ी धड़ल्ले से बेची जा रही है और इस तरह हत्था जोड़ी के नाम पर लोगों को बेवकूफ़ बनाया जा रहा है तथा हत्था जोड़ी के नाम पर करोड़ों लोगों की आस्था के साथ खिलवाड़ किया जाता है। परंतु हमारे छत्तीसगढ़ तथा मध्य प्रदेश के आदिवासी क्षेत्रों तथा दुर्गम पहाड़ों पर एक विशेष प्रकार का चमत्कारी पौधा पाया जाता है, जिसे हत्था जोड़ी के नाम से सभी लोग जानते हैं, परंतु उस हत्था जोड़ी से यह बिल्कुल अलग होता है। इस पौधे को जटाशंकर, रुद्र जटा या शिव जटा के नाम से भी जाना जाता है। यह नर तथा मादा दो प्रकार का होता है। नर पौधे की जड़ को हत्था तथा मादा पौधे की जड़ को जोड़ी कहा जाता है और इन्हीं दोनों को मिलाकर हत्था जोड़ी कहा जाता है। इस जड़ी में बहुत ही चमत्कारी शक्तियाँ छुपी हुई हैं। इस पौधे के विषय में मैं आगे के वीडियो में आपको पूरी विस्तार से जानकारी दूंगा और हत्था जोड़ी को जागृत और सिद्ध करने का मंत्र और तरीका भी आपको बता दूंगा। तो दोस्तों, यह जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। यदि आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए।